जय माँ। श्री श्री MA ANANDAMAYEE, लेखिका गुरुप्रिया देवी। यह यात्रा का मंगलाचरण भाई जी यानी श्री ज्योतिष चंद्र राय और परम पूज्य महामहिम श्री गोपीनाथ कविराज जी के उद्बोधन के बिना अधूरा है। भाई जी, जगत के सब धर्मों, सब वर्णों और सब जातियों के प्रति, सब आश्रमों, सब विषयों, सब प्रकार की शिक्षाओं में समान भाव से श्रद्धा और अनुराग प्रदर्शित करती हुई माँ सर्व खलु इदं ब्रह्म इस महावाक्य को अपने जीवन में ही प्रतिपादित करती है। वह कहती है, सब धर्मों की एक ही धारा और सब धाराएँ भी एक, हम सब भी एक है। भाई जी, महामहिम पंडित श्री गोपीनाथ कविराज जी गुरुप्रिया दीदी के लिए। गुरुप्रिया को बंगाब्द 1332 पौष के महीने इंटू ब्रैकेट 1926 जनवरी से श्री श्री माँ के सत्संग लाभ का सौभाग्य प्राप्त हुआ है। बीच बीच में थोड़े समय के लिए व्यवधान होने पर भी माँ के साथ उनका साहचर्य अविच्छिन्न रूप से विद्यमान है। अनुक्षण श्री श्री माँ के सेवा कार्य एवं आनुषंगिक अनेक कार्यों में व्यापृत रहने पर भी जिस धारावाहिक भाव से उन्होंने श्री श्री माँ के चरित्र एवं उपदेश आदि को लिपिबद्ध करने का प्रयास किया है, इस कारण माँ के सभी भक्तवृंद इनके ऋणी है। गुरुप्रिया ब्रह्मचारिणी, वैराग्य संपन्ना, निष्ठावती तथा सर्वोपरि माँ के प्रति असाधारण भक्ति विशिष्टा है। इसके अतिरिक्त उनमें सूक्ष्म दर्शन करने की एवं निपुण भाव से वर्णन करने की अतुलनीय क्षमता है। विशेषतः नाना कारणों से उन्हें घनिष्ठा भाव से माँ के संग तथा सेवा का अधिकार प्राप्त हुआ है। अतः माँ के विवरण को लिखने की क्षमता उनमें विशेष भाव से रहेगी, यह निसंदेह है। कहना न होगा, इस योग्यता का सद्व्यवहार करके वे धन्य हुई है। महामहिम पंडित श्री गोपीनाथ कविराज। श्री श्री MA ANANDAMAYEE, पहला अध्याय। प्रथम मिलन। संवत 1982 के पौष के महीने इंटू ब्रैकेट दिसंबर 1925 जनवरी 1926 ब्रैकेट कंप्लीट में माँ के साथ पहले पहल मेरी भेंट हुई। पिताजी शशांक मोहन मुखोपाध्याय इंटू ब्रैकेट अवकाश प्राप्त सिविल सर्जन। पहले deputy post master general Shri Pramathnath Basu से माँ की खबर पाकर दो दिन माँ के समीप जाकर उनके दर्शन कर आने के अनंतर मुझे माँ के निकट ले गए। माँ उस समय ढाका शाहबाग में रहती थी। बाबा भोलानाथ जी उस समय उस बाग के व्यवस्थापक थे। विशाल सजा सजाया बाग माँ के रहने के लिए उपयुक्त स्थान ही रहा। मैं कभी भी विशेष बाहर जाती न थी। अपरिचित स्त्री क्या पुरुष क्या किसी के साथ बातें भी नहीं कर सकती थी। कैसा एक विचित्र मेरा स्वभाव था। इसलिए माता पिता कितना बिगाड़ते, कितना बिगड़ते, किंतु किसी प्रकार भी अपरिचित किसी की भी और न तो देख सकती थी और न किसी के साथ बातें कर सकती थी। किसी साधु संत के समीप जाना भी मेरे स्वभाव के सर्वदा विरुद्ध था। किंतु जिस दिन पिताजी ने माँ के दर्शन करके घर आकर माँ की खबर दी, उसके दूसरे ही दिन मेरा मन अत्यंत अस्थिर हो उठा। इच्छा हुई कि माँ को देखने जाऊँ, किंतु मेरे, मैंने पिताजी से कुछ कहा नहीं, इसलिए वे संध्या समय अकेले ही चले गए। जिस समय पिताजी की गाड़ी रवाना हुई, मुझे खूब याद है, सड़क की ओर के बरामदे में खड़ी होकर मैं खूब रोई थी। कैसा आश्चर्य था। जिन्हें कभी देखा न था, जिनके विषय में यदि कुछ कहना पड़े तो कुछ भी नहीं जानती थी। उन्हें देखने न जा सकी इसलिए रोना क्या। आज भी उस बात का स्मरण हो, हो, होने पर अवाक रह जाती हूँ। लेकिन अब समझ रही हूँ कि उस समय क्यों रोई थी, कैसा आकर्षण था। पिताजी के लौट आने पर सब काम पूरा कर माँ के साथ क्या क्या बातें हुई यह सुनने गई। पिताजी ने कुछ कुछ कहा, किंतु उससे तृप्ति नहीं हुई। पिताजी ने कहा, माँ ने तुम्हें लेकर आने को कहा है। मैंने सोचा, पिताजी के मुँह से मेरा वृत्तांत सुन, सुनकर माँ ने ले जाने को कहा होगा। दूसरे दिन दोपहर को खा पीकर माँ के दर्शन के लिए शाहबाग गई। जाकर माँ को देखते ही अत्यंत परिचित की भांति निकट जाकर खड़ी हो गई। उस दिन फिर अपरिचित होने के कारण नेत्रों में लज्जा नहीं रही। उनकी ओर खूब निहार कर देखकर मैंने प्रणाम किया। मूर्ति मैंने जो देखी उसे फिर क्या बतलाऊं। सिर मानो अपने आप ही उनके चरणों पर गिर पड़ा। माँ के सिर पर बहुत बड़ा घूंघट था। बड़े लाल चौड़े किनारे की साड़ी पहनी थी। कपाल पर सिंदूर की बड़ी सी बिंदी थी, किंतु मुखमंडल पर अलौकिक ज्योति दमक रही थी। लालिमा लिए हुए दोनों नेत्र छल छला रहे थे। भाव में मानो विभोर हो। वचन अत्यंत ही बैठा हुआ अस्पष्ट था।
मैंने सुना कि तीन वर्ष मौन रहने के बाद माँ को बोलते हुए थोड़ा ही समय बीता है। आगे चलकर मैंने देखा है कि ठीक वही कारण भी न था। थोड़े समय तक चुप रहते ही माँ का सारा शरीर यहाँ तक कि जीवा पर्यंत स्तब्ध हो जाती। बाग में माँ भोलानाथ जी माँ की एक विधवा ननद इंटू ब्रैकेट मटरी बुआ, माँ के जेठ जी का एक लड़का इंटू ब्रैकेट आशु और एक भांजा इंटू ब्रैकेट अमूल्य रहते थे। आशु स्कूल में आया, माँ भात परोसने के लिए गई, किंतु हाथ काबू के बाहर हो गया। अत्यंत क्लेश के साथ भात परोस आकर मेरे समीप बैठी। मेरे बैठने के लिए कुछ बिछा दिया, पान लगाकर ला दिया। मैंने कहा, मैं तो पान कभी खाती नहीं। माँ ने कहा, मैं पान खाती हूँ, इसलिए तुम्हें भी दिया है। मैं भी न जाने कैसी हो गई। बोली, अच्छी बात है, आपने दिया है, खाऊंगी। मैं देख रही थी कि माँ भाव में इतनी भरपूर थी कि आंखें भी भली भांति नहीं खोल पा रही थी। मैंने तो इस प्रकार का भाव और कभी भी नेत्रों से देखा न था। मुग्ध होकर देख रही थी और मन में ऐसा हो रहा था कि जो चाह रही थी आज मानो उसे प्राप्त कर कृतार्थ हो गई हूँ। थोड़ी देर दो चार क्या बातें हुई है, ठीक स्मरण नहीं है। कभी आप संबोधन कर, कर करने गई तो तुम हो गया और शरीर के निकट सटकर बैठी रही, कुछ भी ध्यान नहीं रहा। माँ उस समय मेरे साथ जिस कमरे में बैठी थी उस कमरे में माँ के भंडार की वस्तुएं रखी थी। समीप का कमरा जरा बड़ा था, उसमें माँ सोती थी। उसके पीछे एक छोटा सा कमरा था, उसमें मछली बुआ बच्चों के साथ रहती थी। इन तीन कमरों के साथ इस छोटे के दालान में माँ रहती थी। कुछ दूरी पर मुझे दो छप्पर दिखाई दिए, उसमें निरामिष और सामिष रसोई बनती थी। प्रतिदिन भोग लगाकर भोजन होता था, यह मैंने सुना। माँ ने दो चार बातें कहकर ही बीच का दरवाज़ा बंद कर, कर दिया। उस बीच के कमरे में पिताजी और भोलानाथ जी बैठे थे। दरवाज़ा बंद करके माँ अत्यंत परिचित की तरह बातें करने लगी। मुझसे सहसा बोली, तुम इतने दिनों तक कहाँ थे? यह कहकर हंसती हुई मेरी ओर देखती रही। बातें करते करते भाव फिर कैसा गंभीर हो आया। बोली, तुम बैठो, मैं अभी आती हूँ। मैंने तुरंत कहा, यह क्या, मैं आई तुमसे भेंट करने, तुम इस वक्त नहीं जा सकोगी। मैंने सोचा था संभव है माँ उठकर कहीं जाएगी, किंतु यह वह बात तो नहीं हुई।
माँ वहीं मेरी गोद के निकट जमीन पर ही लेट गई। मैंने रामकृष्ण देव का कथा कथामृत पढ़ा था, इसलिए मुझे ज्ञात हुआ कि हो न हो यह समाधि है। मैं आंखें बंद कर माँ के शरीर का स्पर्श कर बैठी रही। बहुत देर बाद माँ उठ बैठी। शरीर मानो अशक्त था। मैंने सोचा, जरा सी स्थिरता लाने के लिए मनुष्य को कितनी साधना करती, करनी पड़ती है। किन, किंतु इनको देख रही हूँ कि निरंतर वही भाव लगा ही है। उठकर <clears throat> फिर अत्यंत अस्पष्ट स्वर में बातें करते करते क्रमशः वचन कुछ स्पष्ट हुआ। बहुत देर तक बातें हुई। मैं माँ की गोद में सिर रख कर लेट गई। माँ भी बैठे बैठे कितनी ही बातें कर कर रही थी। उधर माँ के दर्शनों के लिए प्रमोद बाबू के पुत्र प्रतुल बाबू ने उसी अवस्था में दरवाज़ा खोल दिया। ये माँ के बड़े भक्त हैं। माँ के निकट चिरकाल से आना जाना कर रहे हैं। इनके पिताजी भी माँ के बड़े भक्त हैं। पिताजी ने पुकार कर कहा, उठ आ, माँ के दर्शनों के लिए अन्याय अना अन्यान्य अनेक भक्त आए हैं। दरवाज़ा खोल दिया गया। मैं माँ को नमस्कार कर चली आई। आते समय माँ ने मुझे फिर ले आने के लिए पिताजी से कह दिया। नशा सा लग गया। दूसरे दिन फिर गई। माँ के दर्शन किए, बातें सुनी, चली आई। किंतु फिर घर पर मन ही नहीं लगता था। प्रतिदिन ही जब भी मौका मिलता, एक बार माँ के निकट जाती। उसी समय की प्रतीक्षा में सारे दिन और सारी रात बैठी रहती। दिन पर दिन माँ के दर्शनों के लिए मन सहसा इतना चंचल हो उठता कि दिन में दो बार भी जा पहुँचती। जय माँ।